भक्तों, अगर आप वशीकरण कर कर के थक चुके हैं और आपको सफलता नहीं मिल रही है, आपको प्यार में नाकामी ही हासिल हो रही है, आपको अपना प्यार नहीं मिल पा रहा है या आपका प्यार आपको नखरे दिखा रहा है, वह आपकी बात नहीं मानता, आपके पास नहीं आना चाहता, तो आज हम आपके लिए यह वीडियो लेकर आए हैं जिससे आप अपनी प्यार को अपने करीब ला सकते हैं, उससे अपनी इच्छा अनुसार कार्य करवा सकते हैं। तो हम आपको सबसे पहले बताएंगे कि यह बहुत ही शक्तिशाली और बहुत ही चमत्कारी टोटका है जिसके करने से आप किसी को भी अपने करीब ला सकते हैं। भक्तों, आपको क्या करना है, लहसुन की दो कलियां ले लेनी है। ध्यान से देख लीजिए, इस प्रकार से आपको लहसुन की दो कलियां ले लेनी है। अब आपको क्या करना है, लहसुन की दो कलियों के ऊपर नाम लिखना है। एक कली के ऊपर आपको अपना नाम लिखना है, जैसे कि आपका नाम रोहन है तो आपको ऐसे नाम लिख लेना है, रोहन। और फिर उसका नाम लिखना है जिससे आप प्यार करते हैं, जैसे कि उसका नाम मधु है। तो इस प्रकार से एक लहसुन की कली के ऊपर आपको अपना नाम लिख लेना है और दूसरी कली के ऊपर अपने प्यार का नाम लिख लेना है। फिर आपको क्या करना है, इस कली को और इस कली को इस प्रकार से रख लेना है। इस प्रकार से ध्यान से देख लीजिए, जैसे हम बता रहे हैं आपको इस प्रकार से रख लेना है। और फिर आपको क्या करना है, रील का एक धागा लेना है। कम से कम आपको एक मीटर का धागा ले लेना है। इस प्रकार से काला धागा आपको ले लेना है और इसको इस प्रकार से बांध देना है। इस प्रकार से उस स्त्री का, पुरुष का, जिसका आप वशीकरण करना चाहते हैं, मन ही मन उसका ध्यान करते हुए इसको इस तरह बांध देना है। बांधने के बाद फिर आपको इसके ऊपर थोड़ा सा लाल कुमकुम लगा लेना है। इस प्रकार से लाल कुमकुम लगाने के बाद फिर एक हम मंत्र बताएंगे आपको, जो बहुत ही पावरफुल व शक्तिशाली मंत्र है। मंत्र मैं आपको बोलकर भी बता दे रही हूँ। ओम नमो कामराज अमुकम मम वश्यम करु करु स्वाहा। यह बहुत ही शक्तिशाली पावरफुल वशीकरण मंत्र है।
इस मंत्र को आपको 108 बार इन लहसुन की कलियों के ऊपर बोलना है और मन में उसका ध्यान करते हुए, अपने प्यार का ध्यान करते हुए मन ही मन उसका चेहरा बचा बसा लेना है और कामना करनी है कि तुम मेरे प्यार, तुम मेरे पास आ जाओ। बस इन, अब इन कलियों को ले जाकर आपको किसी नीम के पेड़ के नीचे दबाना है। इतना करने के बाद आप देखेंगे कि आपका प्यार आपसे मिलने के लिए तड़प उठेगा, वह उसके मन में बेचैनी हो उठेगी, वह मचलने लगेगा और आपसे मिलने के लिए वह हर प्रकार से प्रयास करेगा।